Hello student, welcome to Notebook IAS. तो आज के मॉडर्न इंडिया क्लास में हम लोग पढ़ेंगे सामाजिक धार्मिक सुधार जो आंदोलन हुए हैं उसके बारे में जानेंगे। तो देखेंगे हम लोग कि सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन की जो ज़रूरत है क्यों पड़ी, क्या कारण रहे थे, क्या क्या कुछ पृष्ठभूमि रही थी और क्यों ज़रूरत पड़ी थी, और कौन-कौन जो है सामाजिक धार्मिक सुधारक के रूप में भारतीय यूरोपीय आगे आए हैं, उन सब के बारे में जानेंगे और फैक्चुअल के साथ साथ थोड़ी बहुत कॉन्सेप्ट की भी चर्चा हम लोग करेंगे। तो ठीक है, आज की क्लास हम लोग देखते हैं, चलिए जानते हैं क्या रहा धार्मिक सुधार आंदोलन। तो हम लोग देखेंगे कि सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन के अंतर्गत देखेंगे कि सामाजिक सुधार धार्मिक जो सुधार आंदोलन है वो क्या है। सबसे पहले जानेंगे कि आंदोलन ये क्या है और क्यों है। तो हम देखेंगे कि जब 19वीं शताब्दी के पूर्वार्ध में भारत की जो समाज रहती है वो क्या रहता है, जाति आधारित रहती है और पतनशील रहता है। क्या रहता है? जाति आधारित और पतनशील प्रवृत्ति का जो भारतीय समाज है वो रहता है। ठीक है, तो यहाँ जो है कुछ कुप्रथाओं का प्रचलन था, जिसमें आप देखिएगा बलि प्रथा हो गया, जानवरों के प्रति जब देखिएगा तो बलि प्रथा रहेगा, स्त्रियों के प्रति अगर देखिएगा तो सती प्रथा रहेगा, विधवा विवाह का जो कॉन्सेप्ट है उस टाइम नहीं होता था, महिलाओं की स्थिति दयनीय मानी जाती थी। ठीक है, तो इस क्रम में आप देखिएगा कि भारत में बुद्धिजीवी वर्ग जन्म लेते हैं और उस क्रम में आप जानेंगे कि राजा राम मोहन राय आते हैं, स्वामी दयानंद सरस्वती आते हैं। कुछ सामाजिक सुधार के अंतर्गत आप देखिएगा कि ज्योतिबा फूले आते हैं, जिन अपनी बीबी, उनकी बीबी के साथ उनका आगमन होता है, सावित्री बाई फूले। उसके बाद आप देखिएगा कि विवेकानंद जी रहते हैं। तो धीरे धीरे हम सबका क्रमवार चर्चा करेंगे। ये ये जो प्रबुद्ध बुद्धिजीवी वर्ग हैं, कभी आर्य समाज के रूप में, कभी ब्रह्म समाज के रूप में, कभी प्रार्थना समाज के रूप में, तो कभी तत्वबोधिनी सभा के रूप में नया नया सामाजिक सुधार आंदोलन जो है स्टार्ट करते रहते हैं। तो चलिए जानेंगे हम लोग इसके बारे में डिटेल से। तो देखेंगे हम लोग कि कौन कौन से जो फैक्टर हैं, कौन कौन से उत्तरदायी कारक है जो ये आंदोलन का जो है जन्म देता है, क्यों ज़रूरत पड़ती है। तो आप देखिएगा कि भारत भारत की धरती पर जो है, भारतीय धरती पे औपनिवेशिक सत्ता का आगमन होता है, ब्रिटिशर्स का आगमन होता है और ब्रिटिशर्स भारतीयों को अपने अनुसार तुच्छ मानते थे। तो वे अपने बराबर नहीं मानते थे और उपेक्षा करते थे। तो एक जो है उत्तरदायी कारण में आप इसको देखेंगे। दूसरा देखेंगे कि धार्मिक और सामाजिक कुरीतियाँ भारत में बहुत प्रचलित थीं। फिर हम लोग देखेंगे कि महिलाओं की निराशाजनक स्थिति रहती है और जो शिक्षा का प्रसार है वो विश्व में सब जगह शिक्षा का प्रसार से विश्व में जागरूकता बढ़ती है और भारत में शिक्षा का कुछ अभाव रहता है। तो एक क्वेश्चन तो आपसे यहाँ से भी बनता है और बहुत UPPCS R O A R O में भी पहले क्वेश्चन पूछ चुका है कि धार्मिक सुधार आंदोलन जो है, सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन, उनके कारक क्या क्या थे? ऑप्शन आपको दे देगा, औपनिवेशिक सरकार की उपस्थिति, धार्मिक सामाजिक कुरीतियाँ, महिलाओं का निराशाजनक स्थिति और इनमें से कोई नहीं। तो आपको क्या करना है ऑप्शन वन टू थ्री, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग ब्रह्म समाज को जानेंगे। तो ब्रह्म समाज के जो है, ब्रह्म समाज आंदोलन जो है ये राजा राम मोहन राय द्वारा चलाया जाता है। कब चलाया जाता है ये? 1828 में ब्रह्म सभा की स्थापना होती है और यही ब्रह्म सभा जो आगे चल करके इसका नाम जो है ब्रह्म समाज कर दिया जाता है, ठीक है। तो हम लोग राजा राम मोहन राय के बारे में जानेंगे, ये बहुत ही फेमस पर्सनालिटी हैं, तो इनके बारे में जानेंगे और देखेंगे हम लोग कि कैसे कैसे करके इन्होंने भारतीय, इन्हें भारतीय पुनर्जागरण का दूत माना जाता है, ठीक है। तो ये रहे आपके, देखिए ये जो है राजा राम मोहन राय जी हैं। तो जानते हैं इनके बारे में फैक्चुअल चीज़ें, थोड़ी बहुत कॉन्सेप्ट की भी चर्चा करेंगे हम लोग, ठीक है। तो कब होती है? 1828 में ब्रह्म सभा नामक एक संस्था की जो है गठन होती है, जिसे आगे चलकर ब्रह्म समाज से पद जो है नाम से विस्थापित कर, जिसे ब्रह्म सभा नाम से विस्थापित कर ब्रह्म समाज नाम दिया जाता है। क्या था इसका उद्देश्य? तो इसका उद्देश्य था शाश्वत भगवान की पूजा करना था। ये जो है ब्रह्म समाज, ये पुरोहिती कर्म कांड और बलिदान जो बलि प्रथा थी उसका विरोध करता था। तो क्या क्या था इससे क्वेश्चन पूछा है कि ब्रह्म समाज जो है इसके संस्थापक कौन थे? तो राजा राम मोहन राय हैं। कब होता है? 1828 में स्थापना होता है। और क्वेश्चन एक ये भी पूछा है कि ब्रह्म समाज का जो उद्देश्य क्या है या क्या क्या ब्रह्म समाज द्वारा ब्रह्म समाज मानने वाले को क्या क्या मानना था, तो उसमें आपको पूछ देगा बलिदान का, ब्रह्म समाज जो है बलिदान को सपोर्ट करता है, बलि प्रथा को सपोर्ट करता है। पूछ देगा आपसे कि यह जो है पुरोहित कर्मकांड इत्यादि का आलोचना करता है। इस तरह से करके आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये जो है कर्मकांड, पुरोहिती इत्यादि का जो है विरोध करता है, बलि प्रथा के भी अगेंस्ट रहता है। यह जो है प्रार्थना, ध्यान, शास्त्रों को जो है पढ़ने पर केंद्रित था। यह सभी धर्म में एकता में विश्वास रखता था। धार्मिक एकता की बातें जो है ब्रह्म समाज जो है धार्मिक एकता की बातें करता था और ईश्वर एक है ऐसा इनका मानना था। एकेश्वरवाद के कॉन्सेप्ट पे ये चलता था। चलिए, आधुनिक भारत में पहला बौद्धिक सुधार जो है आंदोलन के रूप में इसका आगमन होता है। तो सबसे पहला धार्मिक जो सुधार आंदोलन होता है उसके रूप में पहला आपको ब्रह्म समाज का, ब्रह्म समाज आंदोलन को देखने की दे, देखने को मिलेगा आपको, जिसके संस्थापक राजा राम मोहन राय रहते हैं। 1828 ईस्वी में होता है इसका स्थापना। ये जो है पुरोहिती कर्मकांड, बलिदान आदि का विरोध करता है और एकेश्वरवाद और सभी धर्मों को समान नज़र से देखने में बिलीव करता है। ठीक है, यह जो है आंदोलन क्या कहता है, और ये कहता है कि तर्कवाद भारत में जो है तर्कवाद और ज्ञान का उदय होता है, जिसने परोक्ष रूप से राष्ट्रवादी आंदोलन में योगदान दिया। इस आंदोलन के जो द्वारा है भारत में तर्कवाद, किसी विषय पे तार्किकता से सोच समझने की क्षमता विकसित होती है, ज्ञान का उदय होता है और राष्ट्रवादी आंदोलन में जो है इससे पनपे लोग हैं योगदान देते हैं। यह जो है आधुनिक भारत की सभी सामाजिक, धार्मिक और राजनीतिक आंदोलनों का अग्रदूत बनता है। ठीक है, तो पूछेगा क्वेश्चन आपसे, पूछा भी है, ये क्वेश्चन उत्तराखंड में पूछा है कि कौन सा धार्मिक सुधार आंदोलन रहता है जो सभी आंदोलनों का, जो सामाजिक, धार्मिक और राजनीतिक केंद्रों पर केंद्रीकृत थे, उनका अग्रदूत रहता है। तो इसका जो है करेक्ट आंसर आपका होगा ब्रह्म समाज आंदोलन। ठीक है, वर्ष 1866 में ये दो भागों में विभाजित हो जाता है और पहला जो है केशव चंद्र सेन का जो है भारत का ब्रह्म समाज और देवेंद्र नाथ टैगोर का आदि ब्रह्म समाज के रूप में बनता है। तो क्या होता है 1866 में जो है ब्रह्म समाज के जो दो मेन लीडर रहते हैं उनमें लड़ाई होती है और दोनों अलग होकर के अपना अपना ब्रह्म समाज बनाते हैं, जिसमें पहला जो है भारत का ब्रह्म समाज होता है जिसके नेतृत्वकर्ता केशव चंद्र सेन हो जाते हैं और दूसरा जो है देवेंद्र नाथ टैगोर जी होते हैं, जिनके दूसरे का नेतृत्व करता देवेंद्र नाथ टैगोर जी हो हैं, जिन्होंने अपना आदि ब्रह्म समाज बनाया है। ठीक है, कौन सा आदि ब्रह्म समाज के संस्थापक देवेंद्र नाथ टैगोर जी हैं और दूसरा भारत का ब्रह्म समाज जो है केशव चंद्र सेन है। ठीक है, जान गए। फिर इसके जो है प्रमुख नेता जो रहते हैं देवेंद्रनाथ टैगोर, केशव चंद्र सेन, शिवनाथ शास्त्री और रविंद्रनाथ टैगोर होते हैं। ठीक है, अगले आंदोलन के लिए और हम लोग चलते हैं। अगला जो आंदोलन है हमारा वो है प्रार्थना समाज। कौन थे इसके संस्थापक? आत्माराम पांडुरंग। ये जो है इसके संस्थापक आप देखिएगा, ये आत्माराम पांडुरंग है। देखिए, तो प्रार्थना समाज के बारे में हम लोग कुछ चीज़ें जानेंगे। ठीक है, तो प्रार्थना समाज को हम लोग देखेंगे कौन से संस्थापक? आत्माराम पांडुरंग। तो ये जो समाज है ये क्या कहता है कि तर्क संगत पूजा और सामाजिक सुधार के उद्देश्य से वर्ष 1876 में डॉक्टर आत्माराम पांडुरंग के द्वारा बम्बे में प्रार्थना समाज की स्थापना की गई। तो प्रार्थना समाज से क्वेश्चन पूछा गया है बहुत बार। तो क्वेश्चन जो है uppcs में पूछा था कि आ, जो ये दे देता है मिलान करने के लिए प्रार्थना प्रार्थना समाज, आर्य समाज, ब्रह्म समाज और तत्वबोधिनी सभा, मैच मैच मेकर टाइप सा क्वेश्चन सूची एक को दो से मिलाइए करके पूछ देता है। उस क्रम में आपसे ईयर भी पूछ सकता है, उस क्रम में आपसे संस्थापकों के बारे में भी पूछ सकता है। तो आप लोग ईयर प्लस संस्थापक दोनों को ध्यान में रखिएगा। तो प्रार्थना समाज के संस्थापक पांडुरंग आत्माराम पांडुरंग जी हैं, डॉक्टर आत्माराम पांडुरंग जी हैं। कहाँ होता है? मुंबई में होता है। और कब होता है? 1876 में होता है। कि uppcs में क्वेश्चन इनसे पूछा हुआ है स्टेटमेंट के तौर पे। इस समाज के दो महान सदस्य आरसी भंडार आरसी भंडारकर और न्यायमूर्ति महादेव गोविंद रानाडे थे। ये दोनों नाम आप याद रखिएगा, आगे इनकी चर्चा मिलेगी आपको। तो ये इनसे जो जुड़े हुए दो महान सदस्य हैं आरसी भंडारकर और न्यायमूर्ति महादेव गोविंद रानाडे जी हैं। इन्होंने खुद को सामाजिक सुधार के काम के लिए समर्पित किया। जैसे इनका समाज सुधार में क्या क्या योगदान रहा है? अंतरजातीय भोजन, ठीक है, अंतरजातीय विवाह, विधवा पुनर्विवाह और महिलाओं एवं दलित वर्गों की स्थिति में सुधार करना जो है इनका एजेंडा था। ठीक है, आगे हम लोग देखेंगे कि जो क्या क्या एजेंडा था इनका अच्छे से जानेंगे। चार सूत्री एजेंडे पर काम करता था प्रार्थना समाज। प्रार्थना समाज जो है चार सूत्री एजेंडे पर काम करता था। कौन कौन एजेंडा था इसका? जाति व्यवस्था की अस्वीकृति। प्रार्थना समाज जो है जाति व्यवस्था को खारिज करता है। ठीक है, क्या करता है? यह जो है जाति व्यवस्था को नहीं मानता है। दूसरा, यह महिला शिक्षा की बात करता है, विधवा पुनर्विवाह की बात करता है और यह जो है शादी के उम्र को बढ़ाने का बात कहता है, ठीक है। पुरुष और महिलाओं महिलाओं की जो शादी की उम्र है ये बढ़ाने की बात करता है, ठीक है। एम जी रानाडे जो है विधवा पुनर्विवाह संघ 1861 में और डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी के जो है संस्थापक रहे हैं। तो इसके मुख्य पर्सनाल फेमस पर्सनालिटी में एक न्यायमूर्ति एम जी रानाडे जी हैं, जिन्होंने 1861 में है विधवा पुनर्विवाह संघ की स्थापना की थी। 1861 में क्या की थी? विधवा पुनर्विवाह संघ की स्थापना की थी, ठीक है। और एक क्वेश्चन पूछा है बहुत सारे State PCS में कि डेक्कन सोसाइटी का स्थापना किन्होंने किया था, या डेक्कन जो है एजुकेशन सोसाइटी का जो है संस्थापक कौन रहे हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है महादेव रानाडे, एम जी रानाडे, महादेव गोविंद रानाडे। अच्छा, एक पुनः सार्वजनिक सभा की स्थापना एम जी रानाडे से तीन चार फैक्ट जो पूछता है, एक एक फैक्ट उसमें ये भी पूछता है कि एम जी रानाडे का संबंध कौन से सभा से है, तो पूना सार्वजनिक सभा, पूना सार्वजनिक सभा का जो संस्थापक है एम जी रानाडे हैं, ठीक है। बहुत बार रिपीटेड क्वेश्चन है, हर जगह पूछा है, बार बार पूछा है और पूछता है और आगे भी पूछेगा, क्योंकि history रिपीट होता है, ये वही बात है। और history रिपीट हो रहा है यहाँ किस फॉर्म में? क्वेश्चंस के फॉर्म में। जब हम प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी करते हैं तो history में ऐड ऑन करने के लिए कुछ नहीं होता, तो क्या होता है, history रिपीट होगा और किस फॉर्म में? हमारे लिए क्वेश्चंस के फॉर्म में, ठीक है। अगला हम लोग सत्य शोधक समाज के बारे में देखेंगे। तो सत्य शोधक जो समाज है इसके संस्थापक जो हैं ज्योतिबा फूले हैं। कौन थे? ये एक माली होते हैं, माली जो फूल वाले होते हैं ना, माली, वे रहते हैं। इनका टाइटल भी देखिए है फूले। तो ज्योतिबा फूले जी जो हैं उच्च जाति के वर्चस्व और ब्राह्मणवादी वर्चस्व के खिलाफ एक शक्तिशाली आंदोलन का स्टार्ट जो है आयोजन करते हैं। उन्होंने 1873 में सत्य शोधक समाज, सत्य साधक समाज की स्थापना की थी। तो कब, किसने की थी सत्य शोधक समाज की स्थापना? ज्योतिबा फूले ने। कब की थी? 1873 में, ठीक है। इनका क्यों की थी? ये जो है सवर्णों के वर्चस्व से बचने के लिए, उच्च जाति ब्राह्मणवाद की वर्चस्व से बचने के लिए ये सत्यशोधक समाज की स्थापना करते हैं। इसका उद्देश्य क्या था? समाज का सेवा करना और महिला और निचली जाति के लोगों के बीच शिक्षा का प्रचार प्रसार करना, ठीक है। ज्योतिबा फुले जी की रचनाएं हैं सार्वजनिक सत्यधर्म और गुलामगिन आम गुलामगिन।
आम जनता के लिए प्रेरणा का स्रोत बना है। आप जब history में जो सम, जो history में आप पर्सनालिटी, फेमस पर्सनालिटी का पढ़ते हैं तो उस टाइम पढ़ने के क्रम में उनके द्वारा लिखित रचनाओं को भी अच्छे से पढ़िए, क्योंकि क्वेश्चंस वहाँ से भी बनते हैं। तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि ज्योतिबा फुले जी जो हैं उनकी दो रचनाएं फेमस हैं, सार्वजनिक सत्य धर्म और गुलाम गीन। ठीक है, ये जो दोनों पुस्तकें हैं, इनकी रचनाएं हैं, वो आम जनता के लिए प्रेरणा का स्रोत बना है। फूलों फूले जो हैं उन वे ब्राह्मणों के राम के प्रतीक के विपरीत राजा बलि के प्रतीक का इस्तेमाल करते हैं। तो एक क्वेश्चन यहाँ से बनेगा कि वो वे कौन से सामाजिक सुधार आंदोलन के प्रति नायक रहे हैं जो राम के बजाय राजा बलि के प्रतीक का इस्तेमाल करते हैं। तो कौन है? ज्योतिबा फुले जी। सत्यशोधक समाज के संस्थापक ज्योतिबा फुले कब करते हैं? 1873 में। मुख्य उद्देश्य समाज सेवा और महिला और नीची नीची जाति के लोग के लोग के बीच बीच में जो है शिक्षा का प्रसार करना। इनकी रचनाएं सार्वजनिक सत्य धर्म और गुलामगीन। ठीक है, ये जो राम के विपरीत राजा बलि के प्रतीक को इस्तेमाल करते हैं। और नेक्स्ट जो है फूले का जो उद्देश्य रहता है वो जाति व्यवस्था और सामाजिक आर्थिक असमानताओं को पूरी तरह से समाप्त करना है। समाज में बराबरी का दर्जा सबको मिले, इसलिए ये काम करते हैं। ठीक है, इस आंदोलन में जो है दलित समुदाय के बीच ब्राह्मणों का एक ऐसे वर्ग के रूप में पेश किया जाता है जिन्हें शासक तौर पर देखा जाता है। जब ये आंदोलन फलता फूलता है तो इसमें जो है ब्राह्मण लोगों को एक जो ये दलितों के बीच ब्राह्मण लोग को एक शासक के रूप में प्रेजेंट किया जाता है, जैसे कि ये शासक हैं और हम हमें शोषित करते हैं। ठीक है, तो ज्योतिबा फुले जी से इतना क्वेश्चन बार बार रिपीटेड क्वेश्चन है तो आप लोग पढ़िए, उसके बाद क्वेश्चन लगाइए। अगला जो है हमारा आर्य समाज है। अगला हम लोग पढ़ेंगे आर्य समाज। तो आर्य समाज को देखेंगे हम लोग। जो आर्य समाज है आपको ये 1875 में आर्य समाज के संस्थापक स्वामी दयानंद सरस्वती जी हैं, जो आप देखिएगा कि मुंबई में उस टाइम का बॉम्बे जो रहता है वहाँ पे 1875 में आर्य समाज को स्थापित करते हैं। ठीक है, तो क्यों करते हैं? पश्चिमी प्रभावों के प्रतिक्रिया के परिणाम स्वरूप जो है आर्य समाज जो है सुधारवादी ना होकर पुनरुत्थानवादी था। ये कहता था कि सुधार ना करो, उसको फिर से उत्थान के लिए आगे का कार्यक्रम करो, उसमें शुरू से सब चीज़ करो, सुधारने की ज़रूरत नहीं, इरेज मत करो। किसी चीज़ को, जैसे कोई टॉपिक है, अगर गलत हो वहाँ इरेज मत करो, शुरू से उस पर ध्यान दो कि रूट से अगर चीज़ें अच्छे से जाती रहेंगी तो नया निर्माण होगा। ठीक है तो दयानंद सरस्वती जी द्वारा ये वर्ष 1875 में मुंबई, बम्बे में स्थापित किया गया और बाद में इसका जो है मुख्यालय लाहौर में स्थापित किया गया। तो आर्य समाज के संस्थापक कौन? दयानंद सरस्वती जी। कब? 1875 में। कहाँ? बॉम्बे। लाहौर इसका मुख्यालय कहाँ था बाद में? तो लाहौर में। ठीक है तो आर्य समाज के मार्गदर्शक जो हैं उनके सिद्धांत क्या है? ये कहते हैं कि परमेश्वर जो है सच्चे ज्ञान का प्राथमिक स्रोत है। जो सच्चाई है उस सच्चाई से रहने, सच्चाई के सत्य के लिए ही जीवन जो है इसका मेन उद्देश्य रहता है और सत्य ही जिंदगी का पहला स्रोत है और सत्य से ही ईश्वर की प्राप्ति होती है और ईश्वर ही सत्य है, ये जो है आर्य समाज कहता है। ये कहता है कि ईश्वर सर्वसत्य, सर्वज्ञान, सर्वशक्तिमान, अमर और ब्रह्मांड का निर्माता और पूजा योग्य है। ठीक है, ये कह रहा है कि ईश्वर जो है सर्वसत्य है, हर जगह विद्यमान है, सर्वशक्तिमान है, अमर है, ये ईश्वर ही है जो ब्रह्मांड के निर्माता कर, निर्मा, निर्माण कर रहे हैं और इन्हें ये जो है पूजनीय है, तो इसलिए इनको इनको पूजा जाना चाहिए। वेद जो है सच्चे ज्ञान के ग्रंथ को कहा गया है। इन्होंने कहा है, आर्य समाज ने कहा है कि वेद क्या है? वेद सच्चे ज्ञान का ग्रंथ है। इसीलिए आप देखिएगा कि वेदों की ओर लौटो, इनका जो स्टेटमेंट है वेदों की ओर लौटो, ये ये स्टेटमेंट है, ये पूछता है कि वेदों की ओर लौटो किसका स्टेटमेंट है, तो दयानंद सरस्वती जी का है। ये अगला जो है आर्य समाज कहता है कि एक आर्य को हमेशा सत्य को स्वीकार करने और असत्य की को त्यागने के लिए तैयार रहना चाहिए। ये कहता है कि आर्य वही है जो जिसमें इतनी हिम्मत है कि हरदम सत्य स्वीकारे और असत्य को जो है त्याग दे। ठीक है, असत्य को त्यागने की प्रवृत्ति ही आर्य की मुख्य जो है लक्षण होनी चाहिए। समाज का मुख्य उद्देश्य भौतिक, आध्यात्मिक और सामाजिक अर्थों में दुनिया की भलाई को बढ़ावा देना है। समाज का जो है दायित्व है, उद्देश्य है कि सबको, सबकी भलाई, उसके बाद अपना भलाई, ऐसा थॉट आर्य समाज देता है। ठीक है, सभी के साथ प्रेम और न्याय का व्यवहार करना चाहिए। अज्ञान को दूर करना और ज्ञान को बढ़ाना चाहिए। स्वयं की प्रगति अन्य सभी के उत्थान पर निर्भर होनी चाहिए, यानी सबका भला लास्ट में हमारा भला। ठीक है, हमारा भला ये नहीं कि अपना भला सबका गला काटे, उसके बाद सबका गला काटो फिर मेरा भला और सब गए स्वाहा, ऐसा नहीं होना चाहिए। अंत भला तो सब भला वाला नहीं, सबका भला फिर अंत में हमारा भला। ये जो है आर्य समाज इस कॉन्सेप्ट पे काम करता है। इस आंदोलन का जो केंद्र है डीएवी स्कूल था, दयानंद एंग्लो वैदिक स्कूल। अभी भी हर जगह आप लोग डीएवी स्कूल को देखते हैं, दयानंद एंग्लो वैदिक स्कूल, जो 1886 में लाहौर में स्थापित किया गया। सबसे पह, सबसे पहली बार 1886 में लाहौर में डीएवी स्कूल को स्थापित किया गया था। स्वामी दयानंद के विचार उनके प्रसिद्ध कृति सत्यार्थ प्रकाश में प्रकाशित हुए थे। तो आर्य समाज से कुछ क्वेश्चन पूछता है, जिसमें एक सत्यार्थ प्रकाश से भी क्वेश्चन पूछा है, बार बार क्वेश्चन पूछा है, तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा कि दयानंद सरस्वती जी की जो है प्रसिद्ध कृति क्या है, क्या है दयानंद सरस्वती जी की प्रसिद्ध कृति क्या है, तो है सत्यार्थ प्रकाश। ये है दयानंद सरस्वती जी। नेक्स्ट जो है हम लोग देखेंगे young Bengal movement, young Bengal आंदोलन। यंग बंगाल मूवमेंट या युवा बंगाल आंदोलन जो है कलकत्ता के हिंदू कॉलेज के विचारक के नेतृत्व में आयोजित किया गया था। कहाँ किया गया था? कलकत्ता में। कलकत्ता में किया गया था। हिंदू कॉलेज के जो बुद्धिजीवी थे उनके नेतृत्व में आयोजित किया गया था। इन विचारकों को डेरोजियंस के नाम से जाना जाता है। यह नाम उसी कॉलेज के एक शिक्षक हेनरी लुई विवियन डेरोजियो के नाम से जाना गया है। तो डेरोजियन जो है कलकत्ता के हिंदू कॉलेज के जो विचारकों का एक समूह रहता है, उन्होंने ये बंगाल में मूवमेंट चलाया था। डेरोजियन जो थे उनके विचार वो जो है किताबी आधार पर, उनकी विचार जो है किताबी थी, किताबी आधार पर वो सुधार की बात कर रहे हैं, जबकि ग्राउंड लेवल पे रियलिटी को नहीं जानते थे कि ग्राउंड लेवल का रियलिटी क्या है। वो किताबी भाषा, किताबी आधार को पढ़कर समाज में सुधार की बात करते हैं और ग्राउंड रियलिटी उन्हें नहीं पता है, वो पब्लिक टू पब्लिक कनेक्ट नहीं कर पाते हैं। ठीक है, तो ये जो है सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक सवालों पर राय और सार्वजनिक शिक्षा परंपरा को आगे बढ़ाने की बात करते हैं। ठीक है, अगला जो हम लोग देखेंगे रामकृष्ण आंदोलन, इंपॉर्टेंट है। यंग बंगाल मूवमेंट से सिर्फ एक ही दो चीज आता है, जो शब्द जो रिलेट करेगा डेरोजियंस बस, और जी, और इससे ज़्यादा कुछ नहीं पूछता है, इससे पूछा भी नहीं है अभी तक के प्रीवियस ईयर में नहीं पूछा है। तो नेक्स्ट जो है रामकृष्ण आंदोलन को हम लोग देखेंगे, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको देखेंगे हम लोग। तो रामकृष्ण परमहंस जो थे एक रहस्यवादी संत थे, जिन्होंने त्याग, ध्यान और भक्ति की पारंपरिक तरीका को, रामकृष्ण परमहंस जो है रहस्यवादी थे, जिन्होंने त्याग, ध्यान, भक्ति के पारंपरिक तरीकों से धार्मिक मुक्ति मांगी है। वो एक ऐसे संत थे जिन्होंने सभी धर्मों के मौलिक एकता को पहचाना है और इस बात पे जोर दिया कि ईश्वर और मोक्ष की प्राप्ति के कई रास्ते हैं तथा मनुष्य की सेवा ही ईश्वर की सेवा है। तो रामकृष्ण आंदोलन का सबसे मेन जो उद्देश्य है मनुष्य की सेवा ही, ये स्टेटमेंट आपसे पूछेगा कि वह कौन सा आंदोलन है जिसमें कहा जाता है कि मनुष्य की सेवा ही ईश्वर की सेवा है, तो रामकृष्ण आंदोलन। ठीक है, रामकृष्ण परमहंस के शिक्षण ने रामकृष्ण आंदोलन का आधार निर्मित किया। फिर हम लोग देखेंगे आगे इसी में कि स्वामी विवेकानंद ने वर्ष अठारह सौ सत्तानवे में रामकृष्ण मिशन की स्थापना की। जो रामकृष्ण परमहंस जी जो हैं वो स्वामी विवेकानंद के गुरु रहते हैं। इन्हीं के, इन्हीं के संपर्क में आकर अठारह सौ सत्तानवे में आप देखिएगा कि विवेकानंद जी रामकृष्ण मिशन की स्थापना करते हैं, जिनका नाम उन्होंने अपने गुरु परमहंस रामकृष्ण परमहंस जी के नाम पर रखा है। इस संस्था, यह जो संस्था है, ये संस्था ने भारत में व्यापक, व्यापक जो है स्तर पर शैक्षिक और परोपकारी काम किए। क्योंकि इस संस्था का उद्देश्य ही था परोपकार की भावना से ये था, ये इस, इसका मोटो ही था मनुष्य की सेवा ही ईश्वर की सेवा है, इसीलिए यह जो संस्था है परोपकारिता में सबसे आगे देखने को मिलेगा। आगे आप देखिएगा कि स्वामी विवेकानंद ने वर्ष अठारह सौ तिरानवे में शिकागो में आयोजित पहली धर्म संसद में भारत भारत का प्रतिनिधित्व किया। तो यूएसए में जाने वाले पहले धर्म प्रतिनिधि के रूप में धर्म संसद में स्वामी विवेकानंद जी जाते हैं और कब जाते हैं? अठारह सौ तिरानवे में शिकागो में जाते हैं। तो ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा है कि अठारह सौ तिरानवे में कौन से धार्मिक सुधार आंदोलन के व्यक्ति जो है वो यूएसए या शिकागो गए हुए हैं, तो स्वामी विवेकानंद, ठीक है। उन्होंने मानवीय राहत और सामाजिक कार्यों के लिए रामकृष्ण मिशन का इस्तेमाल किया। विवेकानंद ने सेवा सिद्धांत के सभी प्राणियों की सेवा की वकालत की है। विवेकानंद जी हैं वो कहते हैं कि सेवा सेवा ही जो है मनुष्य का अंतिम उद्देश्य और कर्तव्य होना चाहिए। तो ये जो है सेवा सिद्धांत पर काम करते हैं, ठीक है। उनका कहना जो है कि नर की सेवा जीवित वस्तु, ये कहते हैं कि नर की जो सेवा है वही नारायण की पूजा है, जीवन ही धर्म है। तो कहता है कि नर के जो विवेकानंद जी हैं ये कहते हैं कि जीवन जो है, जीवन ही धर्म है, और धर्म क्या है? इंसान की एक दूसरे की मदद करना, इंसान की पूजा करना, नर की पूजा ही नारायण की पूजा होती है। तो मनुष्य नर जीवन से जो जहाँ भी परोपकार रिलेटेड अगर स्टेटमेंट आया, किसमें जाना है? स्वामी विवेकानंद जी में, ठीक है। और स्वामी विवेकानंद जी पीसीएस के बहुत ही फेवरेट पर्सनालिटी हैं, तो इनसे भर भर के क्वेश्चंस आते रहते हैं। तो इसको अच्छे से पढ़िएगा आप लोग, पीडीएफ में दे दिया जाएगा, आप अच्छे से सारे फैक्ट को पढ़ लीजिएगा। अगला जो है हम लोग, ये तो हिंदू धर्म में देखें हम लोग, हर धर्म में कुछ कुछ आंदोलन फेमस रहे हैं। तो अब अब हम लोग मुस्लिम धर्म में आंदोलन देखेंगे, सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन जो है मुस्लिम धर्म में देखेंगे। उसके बाद हम देखेंगे सिख में, तो सिख में बहुत कुछ नहीं रहता है और कभी पूछा भी नहीं गया है, किसी भी एग्जाम में कोई भी स्टेटमेंट वहाँ से नहीं पूछा गया। तो हम लोग एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से देखेंगे कि कौन कौन सा जो है अधिक पूछा गया है और क्या क्या क्वेश्चन इससे बनते हैं। एक जो है आंदोलन पूछा जाता है मुस्लिम धर्म सुधार आंदोलन में जो है अलीगढ़ आंदोलन के बारे में पूछा है, चूंकि अलीगढ़ यूपी का फेवरेट क्वेश्चन है ये कि सर सैयद अहमद खान जो है मुसलमानों के लिए शैक्षिक अवसर बदलने के लिए और शिक्षण संस्थानों में वृद्धि करने के लिए सबसे पहले और महत्वपूर्ण भूमिका के लिए जाने जाते हैं। तो अलीगढ़ जो आंदोलन है इनका संबंध किससे है? सर सैयद अहमद खान से। क्यों है अलीगढ़ आंदोलन, क्यों ये किया गया था, स्टार्ट किया गया था? तो मुसलमानों में जो है शैक्षिक अवसरों को बदलने और शैक्षिक अवसर को बढ़ाने के लिए किया गया था। सर सैयद अहमद खान जी को ये महसूस होता है कि मुसलमान तभी प्रगति कर सकते हैं जब वे आधुनिक शिक्षा को अपनाएँ। तो सर सैयद अहमद खान जी जो हैं वो आधुनिकता का बात करते हैं और मुस्लिम धर्म में आधुनिकता के द्वारा शैक्षणिक संस्थानों को बढ़ाने, शैक्षणिक अवसरों को बढ़ाने की बात करते हैं। ठीक है, यह एक जो है इसके लिए उन्होंने अलीगढ़ आंदोलन शुरू किया। ठीक है, आधुनिकता के लिए उन्होंने अलीगढ़ आंदोलन शुरू किया। यह एक व्यवस्थित आंदोलन था जिसका जो उद्देश्य है मुस्लिम समुदाय के सामाजिक, राजनीतिक और शैक्षिक पहलुओं में सुधार करना था। तो अलीगढ़ आंदोलन से आप लोग को पूछेगा कि किसने स्टार्ट किया था, तो सर सैयद अहमद खान ने। क्या रहा था इसका उद्देश्य? तो इसका जो उद्देश्य है मुस्लिम समाज में सामाजिक, राजनीतिक और शैक्षिक पहलुओं में सुधार करना था। ठीक है, सामाजिक, राजनीतिक और शैक्षिक पहलू में सुधार करना। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे देवबंद आंदोलन। तो मुस्लिम धार्मिक सुधार आंदोलन में आप देखिएगा कि एक, एक ये और ये दोनों फेमस है और दोनों से बार बार रिपीटेड क्वेश्चन लगातार आ रहे हैं हर फैक्ट से, तो इसको अच्छे से पढ़िएगा। और जो जो क्वेश्चन आए हुए हैं मैंने उसका जिक्र कर दिया है। तो देवबंद आंदोलन को हम लोग देखेंगे कि क्या है देवबंद आंदोलन। देवबंद आंदोलन का जो है आयोजन जो है मुस्लिम उलेमाओं के बीच क्यों रूढ़िवादी वर्ग द्वारा जो है एक पुनरुत्थानवादी आंदोलन के रूप में किया गया था। किसके द्वारा किया गया था ये? मुस्लिम जो उलेमा लोग हैं उनके द्वारा किया गया था। क्यों किया गया था? पुनरुत्थान आंदोलन के रूप में किया गया था, जिसका उद्देश्य मुसलमानों के बीच कुरान और हदीस की पवित्र शिक्षाओं का प्रचार और प्रसार करना तथा विदेशी शासकों के खिलाफ जिहाद की भावना को जीवित रखना। हम देखते हैं कि जो भारत में है जब धार्मिक सुधार ब्रिटिशर्स का जो है एक जत्था ईसाइयत धर्म का प्रचार करने के लिए आता है, जिस क्रम में हम लोग जानते हैं कि भारत के जो सुधारवादी लोग थे, जो उन्हें लगा कि भारत में ईसाइयत का प्रवेश से हमारा धर्म जो है संकट में आ जाएगा। इस क्रम में आप देखिएगा कि एक तरफ हिंदू धार्मिक सुधार आंदोलन चलता है तो दूसरी ओर मुस्लिम धार्मिक सुधार आंदोलन चलता है। हिंदू में भी प्रगतिवादी सोच और परंपरावादी के साथ पुनरुत्थान पे कार्य किया जाता है। उसी तरह से जो मुस्लिम संप्रदाय में भी पुनरुत्थान और जो है आधुनिकता का मिक्सअप देखने को मिलता है। कुछ लोग पुनरुत्थान की बात करते हैं, कुछ लोग आधुनिकता की बात करते हैं। सभी अपने अपने धर्म को समेटने और बचाने में लगे हुए हैं। तो उस क्रम में आप देखिएगा कि देवबंद जो आंदोलन है उसमें रूढ़िवादी परंपरा के जो मुस्लिम उलेमा लोग रहते हैं, वो चाहते हैं कि मुसलमानों का जो शिक्षा हो, उनके धर्म ग्रंथ जो है कुरान और हदीस के अनुसार हो, तभी विदेशी शासकों के खिलाफ जिहाद को जीवित रखा जा सकता है। ठीक है, देवबंद आंदोलन की जो शुरुआत है अठारह सौ छियासठ में, 1866 में सहारनपुर जिले, यूपी के सहारनपुर जिले में दारुल उलूम या इस्लामिक शैक्षणिक केंद्र में होता है। देवबंद में मोहम्मद कासिम नानौतवी और राशिद अहमद गंगोही द्वारा मुस्लिम समुदाय के लिए धार्मिक नेताओं को प्रशिक्षित करने हेतु शिक्षा दी गई। तो इस क्रम में आप देखिएगा कि इसमें जो है, इसकी जो है 1866 में शुरुआत होती है। कहाँ पे? यूपी के सहारनपुर डिस्ट्रिक्ट में। देवबंद आंदोलन की शुरुआत कहाँ होती है? यूपी के सहारनपुर डिस्ट्रिक्ट में। कब होती है? 1866 में। क्या है इस, इसमें कुरान और हदीस, हदीस के पवित्र शिक्षाओं का प्रचार और प्रसार करना था। और इसमें देखिएगा आप कि दारुल उल या इस्लामिक जो शैक्षणिक केंद्र है देवबंद में मोहम्मद कासिम नानौतवी और रशीद अहमद गंगोही द्वारा मुस्लिम समुदाय के लिए धार्मिक नेताओं को प्रशिक्षित करने का जो है कार्य दिया जाता है। ठीक है, तो हम लोग देवबंद आंदोलन, अलीगढ़ आंदोलन कंप्लीट कर लिए। इसके द्वारा सिख और अन्य धर्मों में उस तरह की कोई सामाजिक सुधार नहीं हुई है, तो इतना इम्पोर्टेंट रहा है। तो आज की टॉप, आज की क्लास में हम लोग यही देखें, इतना ही देखेंगे। इससे रिलेटेड क्वेश्चन आप लोग सब सॉल्व करिए। अभी हम लोग देवबंद आंदोलन को जाने, इसके बाद हम लोग कुछ जो यूरोपीय थे उनके द्वारा आंदोलन किया गया उसके बारे में हम लोग देखेंगे। एक जो है थियोसोफिकल सोसाइटी या थियोसोफिकल आंदोलन के बारे में हम लोग देखेंगे कि क्या है ये आंदोलन। तो थियोसोफिकल जो आंदोलन है वो मैडम एच पी ब्लावत्स्की द्वारा और कर्नल एम एस ओल्कहार्ट के नेतृत्व में पश्चिमी लोगों का एक समूह जो 1875 में न्यूयॉर्क शहर में रहता है, वो संयुक्त राज्य अमेरिका में थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना करता है। सबसे पहले न्यूयॉर्क में जो है 1875 में थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना होती है। तो फिर उस क्रम में आप देखिएगा कि अठारह में जो है इसका मुख्यालय भारत में भी बनता है, जो उस समय मद्रास में बनता है।
ठीक है, भारत में कहाँ पे मुख्यालय बनता है? मद्रास में। जो ये सोसाइटी के लोग हैं, इनका मानना था कि चिंतन, प्रार्थना और रहस्यवाद आदि का घटना से व्यक्ति जो है आत्मा और ईश्वर के बीच एक विशेष संबंध स्थापित करता है। तो जो थियोसॉफिकल सोसाइटी के लोग हैं, वो ये मानते हैं कि जो आत्मा है, शरीर है, उससे और जो भगवान है, इनके बीच एक कनेक्शन है और ये जो है रहस्यवाद को, रहस्यवाद पे ज़्यादा ध्यान देते हैं। इसमें जो है पुनर्जन्म कर्म में हिंदू मान्यताओं को स्वीकार किया गया है। इस सोसाइटी से जुड़े लोग जो हैं, इस इस आंदोलन से जुड़े लोग हैं, वो हिंदू धर्म की मान्यता जो है पुनर्जन्म और कर्म के सिद्धांत का जो बात करते हैं, उस, उसमें ये विश्वास करते हैं। उपनिषद, सांख्य, योग, वेदांत और विचारधारा के दर्शन से ये प्रेरणा लेते हैं। तो पहली बार आप देखिएगा कि कौन सा वो आंदोलन था जिसके द्वारा हिंदू धर्म में प्रचलित जो मान्यताएं हैं उसको एक्सेप्टेंस मिलती है। तो ये जो है थियोसोफिकल आंदोलन है। ठीक है, कब होता है भारत में इसका मुख्यालय? अठारह में बनता है। कहाँ बनता है? मद्रास के अड्यार में। ठीक है, थियोसोफिकल आंदोलन जो है हिंदू पुनर्जागरण के साथ संबंध रखता है या हिंदू पुनर्जागरण से संबंधित हो गया है। यह जो है बाल विरोध का जो है बाल विवाह जो है इसका विरोध करता है और जातिगत भेदभाव के उन्मूलन, विधवा स्थिति में सुधार की वकालत करता है। वर्ष आप आप देखिएगा कि भारत में वर्ष 1907 में ऑलकट की मृत्यु हो जाती है और एनी बेसेंट अठारह से 33 में अध्यक्ष के रूप में चुनी जाती है और आंदोलन और लोकप्रिय हो जाता है। तो 1907 में जो है अलकट की मृत्यु होने के बाद एनी बेसेंट जो हैं वो इसके अध्यक्ष चुनी जाती हैं और ये जो आंदोलन है अपने लोकप्रियता के चरम स्तर पर पहुंच जाता है। और अठारह सौ तिरानबे में जो है एनी बेसेंट भारत में आती हैं। उन्होंने अठारह में बनारस में सेंट्रल हिंदू कॉलेज की नींव रखी। तो क्वेश्चन यहाँ से बनता है, बार बार पूछा गया है कि थियोसोफिकल सोसाइटी का संबंध किससे है। इन दोनों के बारे में तो नहीं पूछा है अभी तक, ब्लोवास्टिक और ऑलकट के बारे में नहीं पूछा है। ज़्यादातर यहाँ पे क्वेश्चन में हर पीसीएस में वनडे में एनी बेसेंट के बारे में ही पूछता है। तो एनी बेसेंट का संबंध थियोसोफिकल सोसाइटी से है। अठारह सौ तिरानवे में जो है एनी बेसेंट जी कहाँ आती हैं? भारत में। कब आती है? अठारह सौ तिरानवे में। ठीक है। और बनारस में जो है अठारह सौ अंठानवे में बनारस में सेंट्रल हिंदू कॉलेज की जो है नींव रखती हैं। ठीक है, सेंट्रल हिंदू कॉलेज की नींव अठारह सौ अंठानवे में बनारस में रखा जाता है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे कि 1916 में जो है बनारस हिंदू विश्वविद्यालय विद्यालय का जो है गठन होता है और यहाँ जो है एनी बेसेंट जी जो है महिलाओं की शिक्षा के लिए महत्वपूर्ण योगदान दिए हैं और बहुत कार्य की हैं। ठीक है, ठीक है, तो आज की क्लासेस में हम लोग इतना ही जानेंगे। सारे इंपॉर्टेंट जो सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन है वो कंप्लीट हो जाते हैं। आप लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से मिलाकर देखिए, कहीं भी अगर किसी टॉपिक में दिक्कत आती है तो कमेंट सेक्शन में मैसेज कीजिए, रिप्लाई दिया जाएगा आपको। और हमारा जो नोटबुक आईएएस संस्थान है वो हम लोग UP PCS, other state PCS, UPSC, one day exam, सचिवालय सहायक, सहायक, RO/ARO, हर जो एग्जाम है उसकी तैयारी कराते हैं और टेस्ट सीरीज, सीरीज के माध्यम से। तो आप लोग जुड़िए संस्थान में ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में, और हमारा जो शुल्क है बहुत ही मिनिमम है, तो आप लोग जुड़िए और टेस्ट सीरीज लगाइए और अपनी सफलता के मार्ग को और भी आसान बनाइए। थैंक यू, बाय बाय, जय माता दी।